हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी लोग स्वस्थ और बहुत अच्छे होंगे। वेल, आज मैं आपके साथ Aloevera जेल का एक ऐसा कारगर घरेलू नुस्खा लेकर के आई हूँ। इसकी मदद से आपके बाल काले, घने, लंबे और मुलायम बनेंगे। आज के समय की लाइफस्टाइल, खराब खान-पान और बढ़ते पॉल्यूशन के चलते बालों का सफेद होना आम समस्या हो गई है। वैसे तो आमतौर पर बढ़ती उम्र के साथ बाल सफेद होते हैं, बट बहुत सारे केमिकल युक्त प्रोडक्ट्स भी आपके बालों को समय से पहले सफेद करने लगते हैं। ऐसे में अगर आपके सिर पर थोड़े से सफेद बाल आ चुके हैं तो इस Aloevera जेल के कारगर घरेलू उपाय को अपने बालों में जरूर लगाएं। तो चलिए बढ़ते हैं रेमेडी की तरफ और देखते हैं कि इस घरेलू उपाय को कैसे बनाना है। तो इसके लिए आपको यहाँ पे एक आयरन का बोल लेना है और इसमें ऐड करना है आपको एक cup aloe vera gel. For measurement अगर आप स्पून से ऐड कर रही हैं Aloevera जेल तो आपको यहाँ पे कितना लेना है। अगर आप फ्रेश Aloevera जेल ले रही हैं तो वो भी ले सकती हैं। तो आपको यहाँ पे दो Aloevera जेल की लीफ लेनी है Aloevera की, उसे अच्छे से वॉश कर लें और उसे उल्टी साइड में ज़रूर रख दें ताकि उसमें जो येलो कलर का टॉक्सिन्स जेल निकलता है वो बाहर हो जाए। जब वो बाहर हो जाए तो आपको क्या करना है, इसके पल्प को निकाल करके मिक्सी में ग्राइंड कर लेना है। तो अगर आप मार्केट का Aloevera जेल ले रही हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे ले रही हूँ मार्केट का Aloevera जेल, तो मैं इसमें कम से कम पाँच चम्मच Aloevera जेल ऐड करूंगी। Aloevera जेल हमारे बालों को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट स्मूथ करता है, बालों के टेक्सचर को बहुत ही ज़्यादा इम्प्रूव करता है। ये आपके स्कैल्प में इजीली पेनिट्रेट भी होता है, बालों को मजबूत करता है, घना करता है, लंबा करता है, काला करता है। बिल्कुल नेचुरली आपके बालों पे बहुत अच्छे से ये वर्क करती है। तो पाँच चम्मच आपको यहाँ पे Aloevera जेल लेना है। इसके बाद आपको इसमें दो चम्मच ऐड करना है Coconut oil. Coconut oil में विटामिन ई की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है। यह आपके बालों को अंदरूनी तौर पे बहुत ज़्यादा मजबूत बनाती है, लाइट वेटेड भी होती है और इसमें मल्टीविटामिन्स गुण पाए जाते हैं। इसके साथ आपको सेम क्वांटिटी में यानी कि दो चम्मच नारियल का तेल ऐड करने के बाद आपको दो चम्मच हिना लीव्स पाउडर भी ऐड करना है।
मैंने यहाँ पे कलरलेस हिना पाउडर लिया है, यानी कि हिना की जितनी भी क्वालिटीज़ हैं वो आपको इस हिना में मिलेगी, लेकिन इसका कलर आपको नहीं मिलेगा। बट अगर आपके पास ये वाला हिना नहीं है तो आप नेचुरली जो हिना यूज़ करती हैं अपने बालों के लिए वही आप यहाँ पे ले सकती हैं। बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं कि हिना ऐड करने से बाल हमारे लाल और ऑरेंज जैसे, पीले जैसे हो जाते हैं। तो देखिए, जब भी आप सिंगल हिना को इस्तेमाल करते हैं तो वो अपने कलर को आपके बालों में छोड़ती है, लेकिन जब आप हिना के साथ कोई अनदर पाउडर भी मिक्स करके लगा रही हैं तो आपके बालों में लाल, पीला, ऑरेंज कलर नहीं आता है। तो इस डर की वजह से जो लोग हिना का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो प्लीज़ उनसे रिक्वेस्ट है कि हिना को यूज़ कीजिए, क्योंकि हिना भी बालों के लिए बहुत ही अच्छे से वर्क करती है। हिना आज से नहीं, सदियों से इस्तेमाल होती आ रही है। पहले पत्तियों वाली हिना लोग इस्तेमाल करते थे, घर पे खुद ही तैयार करते थे पेस्ट और बालों में अप्लाई करते थे। लेकिन जैसे जैसे समय चेंज होता गया, बहुत सारी चीज़ें बदल गई। अब हिना का पाउडर यूज़ करते हैं लोग, तो वो पाउडर भी बालों के लिए उतना ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो आपको हिना को भी ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए अपने बालों में। अब आपको इसमें एक लास्ट मोर थिंग ऐड करनी है और वो है भृंगराज पाउडर, जो कि सारे हर्ब्स का किंग है, क्योंकि इसे इस, इस श्रेणी में रखने के लिए ये इसलिए बेनिफिशियल है क्योंकि ये बालों की सभी समस्याओं को दूर करती है। एक चम्मच आपको यहाँ पे भृंगराज पाउडर ऐड करना है। अब आपको इन सभी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब भी आप हिना इस्तेमाल कर रहे हो तो कोशिश हमेशा यही रहे आपकी कि आपको इसे लोहे के बर्तन में ही बनाना है। लोहे के संपर्क में आने के बाद हिना का कलर और ज़्यादा अच्छा और डार्क हो जाता है। आप चाहें तो इसे ओवरनाइट के लिए छोड़ दें ढक करके एंड नेक्स्ट मॉर्निंग यूज़ करें, या अगर आप इसे दिन में बना रहे हैं तो आप इसे आधे घंटे के लिए छोड़ें एंड इसके बाद यूज़ करें अपने बालों में। इसे बालों में, जड़ों में अच्छे से अप्लाई करना है और लगा के इसे दो घंटों के लिए रखना है। जब आपका पैक ड्राई हो जाए तो नॉर्मल पानी से आपको वॉश कर लेना है, क्लीन कर लेना है और इवनिंग में ऑयलिंग ज़रूर करनी है। रात भर बालों में तेल को लगा करके छोड़ें और नेक्स्ट मॉर्निंग शैम्पू कर लें। हफ्ते में इसे आप दो बार इस्तेमाल ज़रूर करें और नेचुरली है तो कोई भी इस्तेमाल कर सकता है, चाहे आप मेल हो या फिर आप बच्चे हों।
बढ़ती उम्र में भी अगर आपके बाल ज़्यादा सफ़ेद हो रहे हैं तो इसके लिए बेहतर है कि आप घरेलू उपाय की तरफ ज़्यादा ध्यान दें। आपके किचन में इस्तेमाल होने वाले ऐसे बहुत सारे मसाले और हर्ब्स हैं जिनके इस्तेमाल से आप अपने सफ़ेद बालों की समस्या को दूर कर सकते हैं और सिर्फ यही नहीं, अपने बालों को मजबूत भी बना सकती हैं। तो आज की ये रेमेडी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। इसी तरीके की नेचुरल रेमेडीज़ को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए दोस्तों, फिर से मिलते हैं एक अनदर रेमेडी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।